नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे ज्योग्राफी के होंगे, पूरा हम लोग जितने भी आपके पास चैप्टर्स होते हैं ज्योग्राफी के NCERT में, वो सारे क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे और फुल सिलेबस का है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the Tropic of Cancer does not pass through. तो जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो आपको पता होगा कहाँ पर होती है, तो ये twenty three one by two degree north जो लैटिट्यूड होता है उसको कहते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है, अब आपको बताना है कहाँ से पास नहीं होती है। तो अगर देखा जाए तो राजस्थान से पास होती है, ठीक है, उड़ीसा से पास ये नहीं होती है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। छत्तीसगढ़ और त्रिपुरा से भी ये पास होती है। टोटल अगर आप देखेंगे तो एट स्टेट्स ऐसे हैं भारत के जहाँ से पास होती है। उन स्टेट्स का आपको नाम बताते हैं क्योंकि कई बार पूछा जाता है, तो जैसे गुजरात हो जाएगा, ठीक है, राजस्थान आपको दिया ही हुआ है, छत्तीसगढ़ आपको दिया ही हुआ है, त्रिपुरा आपको दिया ही हुआ है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो वेस्ट बंगाल हो जाएगा, मध्य प्रदेश हो जाएगा और मिजोरम हो जाएगा। ठीक है, तो कितने राज्य हो गए, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात हो गए। एक और आपको बताना है, तो एक और क्या हो जाएगा, छत्तीसगढ़ आपके पास हो गया, गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, मध्य प्रदेश, झारखंड, ठीक है, और त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, अब आते हैं अगले सवाल पे। अगले सवाल को देखते हैं क्या पूछा गया है। ठीक है, तो इसमें बस एक और रह गया था, कौन सा, झारखंड रह गया था, तो वो भी इसमें आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर टू में देखिए कहा गया the eastern most longitude of India is. तो इंडिया का जो ईस्टर्न मोस्ट लॉन्गिट्यूड है वो कहाँ पर है ये आपको बताना है, तो वो अरुणाचल प्रदेश में लाई करता है और वो कितना है, तो वो है 97 डिग्री 25 मिनट्स ईस्ट। ठीक है, अगर आप वेस्ट मोस्ट की बात करेंगे जो गुजरात में लाई करता है वो लैटी वो कितना है, तो वो लॉन्गिट्यूड अगर देखा जाए तो 68 डिग्री 7 मिनट्स ईस्ट है। ठीक है, नॉर्दर्न मोस्ट अगर देखेंगे जो कि जम्मू कश्मीर में लाई करता है वो है 8 डिग्री 4 मिनट्स, ठीक है, नॉर्थ है, ये हो जाएगा आपका। और अगर आप ये मतलब सदर्न मोस्ट अगर पॉइंट देखेंगे, ठीक है, तो सदर्न मोस्ट कितना, देखिए ये आपका देखा जाए 8 डिग्री 4 मिनट्स अगर आप देखेंगे तो ये आपका सदर्न मोस्ट पड़ेगा और ये कहाँ पड़ेगा, ये आपका कन्याकुमारी के पास में पड़ेगा। और जो टॉप मोस्ट है मतलब जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है वो आपका पड़ेगा कहाँ पर, ये आपका पड़ेगा जम्मू कश्मीर में, और ये कितना होगा 37 डिग्री 6 मिनट्स नॉर्थ। ये कहाँ से नापा जाता है, तो ये इक्वेटर से देखा जाता है, ठीक है, इसीलिए ऊपर आ रहा है जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में देखिए क्या कहा गया, Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Sikkim have common frontiers with. तो देखिए कॉमन बॉर्डर्स किसके साथ होते हैं, तो उत्तराखंड का भी बॉर्डर अगर आप देखेंगे तो नेपाल के साथ है, उत्तर प्रदेश भी नेपाल के साथ है, बिहार भी नेपाल के साथ है, वेस्ट बंगाल भी नेपाल और सिक्किम भी नेपाल के साथ है। तो इसका कॉमन फ्रंटियर क्या हो जाएगा, इसमें नेपाल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं, इसमें कहा गया if you intend to visit Kavaratti during your summer vacation. तो देखिए अगर आप कावरत्ती जाना चाहते हैं समर वेकेशंस में, which one of the following union territory of India will you be going to, कौन सी यूनियन टेरिटरी आप जाएंगे, तो कावरत्ती जो है वो कैपिटल है किसकी, लक्षद्वीप की, तो Lakshadweep will be the correct answer.
नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ है। फिफ्थ क्वेश्चन में कहा गया my friend hails from a country, तो एक मेरा दोस्त है जो ऐसी कंट्री से आता है which does not share a land boundary with India, तो मतलब जो इंडिया से लैंड बाउंड्री शेयर नहीं करता है। तो भूटान शेयर करता है, बांग्लादेश भी शेयर करता है, नेपाल भी शेयर करता है। बांग्लादेश की याद रखिएगा लॉन्गेस्ट जो है वो बॉर्डर है भारत का, और सबसे छोटा भारत का बॉर्डर कौन सा है, तो अफगानिस्तान है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन आ, मतलब आ, कौन शेयर नहीं करता है बाउंड्री, तो ये तजिकिस्तान जो है वो भारत के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करता है। बाकी तीनों के तीनों जो कंट्रीज हैं वो इंडिया के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। सिक्स क्वेश्चन में कहा गया land mass bounded by sea on the three sides, तो तीन साइड पे अगर कोई लैंड मास है वो बाउंडेड है समुद्र से, सी से, तो उस लैंड मास को क्या कहा जाएगा, तो इसको कहते हैं पेनिनसुला। क्या कहते हैं, पेनिनसुला कहते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में देखिए क्या कहा गया, mountain ranges in the eastern part of India forming its boundary with Myanmar collectively called. तो देखिए ऐसी माउंटेन रेंजेस जो म्यांमार के साथ अगर आप देखेंगे तो बाउंड्री बनाती है और कहाँ पर प्रेजेंट है, तो ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में प्रेजेंट है, तो इनको क्या कहा जाता है पूछा गया, तो इनको पूर्वांचल कहते हैं। क्या कहते हैं, पूर्वांचल कहते हैं, और इसको ईस्टर्न हिल्स भी कहा जा सकता है। ठीक है, ईस्टर्न हिल्स भी कह सकते हैं। अच्छा, ईस्ट जो होता है, ईस्ट मतलब ही होता है पूर्व। ठीक है, ईस्ट मतलब होता है जैसे आप लोगों ने सुना होगा पूरब पश्चिम, तो ईस्ट जो है वो पूरब है। ठीक है, इसीलिए यहाँ से बना पूर्वांचल, हिंदी में उसको पूर्व कहते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट में देखिए क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर एट्थ है, the western coastal strip south of Goa is referred to as. तो देखिए गोवा के साउथ में जो वेस्ट कोस्ट स्ट्रिप है वो क्या कहलाती है, तो वो कहलाती है कन्नड़। ठीक है, क्या कहलाती है, Kannada will be the correct answer. तो याद रखिएगा गोवा के साउथ में जो वेस्ट कोस्ट स्ट्रिप है उसको क्या कहेंगे, कन्नड़ कहेंगे। Highest peak of Eastern Ghats, तो ईस्टर्न घाट्स की जो हाईएस्ट पीक है वो क्या है, तो अनाईमुडी अगर देखेंगे तो गलत है, कंचनजंगा तो सिक्किम में है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, Mahendragiri will be the correct answer. ठीक है, तो ईस्टर्न घाट्स की घाट्स की अगर आपसे पूछा जाए हाईएस्ट पीक कौन सी है तो आप कहेंगे महेंद्रगिरी है। नेक्स्ट पे आते हैं, चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में वेस्टर्न घाट्स की हाईएस्ट पीक लिख के बताइएगा कौन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, इसमें कहा गया in which of the following state is Wular lake located. अब देखिए वुलार लेक जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है, लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं भारत की, ये लोकेटेड है जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है, अच्छा एक बहुत फेमस लेक है जिसको कहते हैं लोकटक लेक, और ये कहाँ पर है, तो ये है मणिपुर में, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट लेक है। ठीक है, नेक्स्ट पे आएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है। इलेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया the river Narmada has its source at, तो नर्मदा जो रिवर है वो कहाँ से निकलती है, उसका सोर्स क्या है, ठीक है, तो वो है अमरकंटक। ठीक है, तो अमरकंटक से निकलती है और ये कहाँ पर है, मध्य प्रदेश से निकलती है।
नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में कहा गया which of the following lake is a salt water lake. अब देखिए दो तरीके की लेक होती है, एक मेनली सॉल्ट वाटर होती है और एक फ्रेश वाटर लेक होती है। तो इसमें पूछा गया है सॉल्ट वाटर लेक इसमें से कौन सी है, तो सांभर लेक जो है वो सॉल्ट वाटर लेक है। और याद रखिएगा यहाँ से सबसे ज़्यादा सॉल्ट प्रोड्यूस किया जाता है, सबसे ज़्यादा सॉल्ट भारत में यहीं से निकाला जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा गया which one of the following is the longest river in peninsular India. अब देखिए जो पेनिनसुला है इसमें अगर देखा जाए तो सबसे बड़ी नदी, सबसे लंबी नदी कौन सी है पूछा गया है, तो सबसे लंबी लंबी जो नदी है वो है गोदावरी, ठीक है। इसी को अगर आप देखेंगे तो इसको वृद्ध गंगा भी कहा जाता है और इसको दक्षिण गंगा भी कहा जाता है, ठीक है, साउथ साउथ गंगा भी इसको कहते हैं, ठीक है, पवित्र भी बहुत ज्यादा मानी जाती है वहां पे। नेक्स्ट पे आते हैं which one of the which one amongst the following river flows through a rift valley. अब देखिए जो रिफ्ट वैली से रिवर फ्लो करती है वो कौन सी है, तो इनमें से महानदी नहीं फ्लो करती, कृष्णा नहीं फ्लो करती, तुंगभद्रा नहीं फ्लो करती है, कौन सी फ्लो करती है, तापी। लेकिन तापी के अलावा और भी रिवर्स हैं जैसे नर्मदा हो गई, ये भी रिफ्ट वैली से फ्लो होती है, ठीक है, तापी तो फ्लो होती है, और साथ ही साथ दामोदर जो है, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, ये भी कहाँ से फ्लो होती है, रिफ्ट वैली के थ्रू फ्लो होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे आते हैं which one of the following places receive the highest rainfall in the world. तो विश्व में, पूरे वर्ल्ड में अगर देखें सबसे ज्यादा बरसात अगर कहीं होती है तो मानसराम में होती है, और ये कहाँ पर लोकेटेड है, तो याद रखिएगा मेघालय में लोकेटेड है। पहले चेरापूंजी हुआ करता था लेकिन बाद में चेंज हो गया, ठीक है, तो मेघालय में लोकेटेड क्या है मानसराम, यहाँ पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है पूरे साल भर में। नेक्स्ट पे आते हैं question number wind blowing in the northern plains in summer is known as. तो देखिए नॉर्थन इंडिया जो है, नॉर्दर्न इंडिया जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, दिल्ली हो गया, ऊपर जितना भी पंजाब पंजाब है, तो ये नॉर्दर्न प्लेन है। यहाँ पर जो गर्म हवाएं चलती हैं समर में उसको क्या कहते हैं, उसको लू कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ देखते हैं, इसमें कहा गया which one of the following causes rainfall during winters. अब देखिए विंटर के टाइम मतलब जाड़े के टाइम पे जो नॉर्थ वेस्ट पार्ट है भारत का, अगर नॉर्थ वेस्ट पार्ट देखा जाए किधर लाई करेगा तो ये नॉर्थ हो गया, ये वेस्ट हो गया आपका, तो नॉर्थ वेस्ट पार्ट ये है, तो ये नॉर्थ वेस्ट इंडिया है, इधर की ओर कहीं आएगा, ठीक है। तो इधर जो जाड़ों में जो रेनफॉल होती है यहाँ पर वो किसकी वजह से होती है पूछा गया, तो ये होती है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस की वजह से। ये क्वेश्चन जो है बहुत सारे कॉम्पिटिशन में और बहुत बार एग्जाम से पूछा गया है, तो इसको ध्यान से याद रखिएगा कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से इस नॉर्थ वेस्ट पार्ट में क्या होती है, विंटर्स, मतलब नॉर्थ मतलब विंटर के टाइम पे क्या होती है यहाँ पर बरसात होती है। क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं monsoon arrives in India approximately in. तो भारत में जो मानसून, मानसून जो मानसून विंड्स आती हैं, ये मानसून आता है वो कब आता है, अर्ली जून में आता है। और ये कहाँ से आता है, तो अगर आप देखेंगे तो साउथ वेस्ट से आता है, मेनली केरल से आता है। याद रखिएगा केरला से हमारे यहाँ भारत में मानसून आता है और उसको क्या कहते हैं, साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं which of the following characterises the cold weather season in India. तो कोल्ड वेदर सीजन जो है भारत में उसमें क्या होता है ये पूछा गया है। तो कोल्ड वेदर मतलब <coughs> जाड़े की बात हो रही है, तो जाड़े में जो दिन होते हैं वो कैसे होते हैं, रात होती है वो कैसी होती है। तो मेनली जो दिन होते हैं वो तो वार्म हो सकते हैं, लेकिन रात कैसी होती है, ठंडी होती है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में कहा गया which of the following type of vegetation does rubber belong to. अब रबर जो है वो कैसा वेजिटेशन है आपको बताना है, तो टुन-, अ, तुंद्रा नहीं है, हिमालयन भी नहीं है, टाइडल भी नहीं है, इसका सही आंसर क्या है? ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है। तो जो रबर की खेती होती है वो कहाँ पर होती है, मतलब रबर जो उगती है वो ट्रॉपिकल एवरग्रीन मानी जाती है, वो ट्रॉपिकल एवरग्रीन वेजिटेशन होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, सिनकोना या चिनकोना ट्रीज के बारे में पूछा गया, आपको पता होगा इसी के बार्क से, याद रखिएगा इसके बार्क से मलेरिया की ड्रग्स बनाई जाती है, ठीक है। मलेरिया को ख़त्म करने के लिए जो ड्रग्स बनाई जाती है, जैसे क्लोरोक्विन है, तो वो सब इसी से बनाई जाती है, ठीक है, चिनकोना ट्री के बार्क से बनाई जाती है। अब यहाँ पर जो रेनफॉल चाहिए वो कितनी चाहिए, तो मोर देन हंड्रेड सेंटीमीटर चाहिए, याद रखिएगा सौ सेंटीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल होनी चाहिए तभी चिनकोना ट्री उगता है। Next question, question number twenty two में कहा गया in which of the following state is Simlipal biosphere reserve located. तो सिमलीपाल जो है वो कहाँ पर है, उड़ीसा में है, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट बायोस्फीयर रिजर्व है, बहुत बार पूछा गया, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड पे आते हैं, which one of the following reserve of India is not included in the world network of biosphere reserve. तो इनमें world network of biosphere reserve में कौन सा रिजर्व इनमें नहीं है, ये आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो मानस जो है वही नहीं है, बाकी गल्फ ऑफ मन्नार है, गल्फ ऑफ मन्नार भी है, नीलगिरी भी है, नंदा देवी भी है, ये तीनों ही हैं। नीलगिरी अगर आप देखेंगे तो तमिलनाडु में आता है, ये भी आपका तमिलनाडु के आसपास ही आएगा। नंदा देवी जो है वो उत्तराखंड में है, ठीक है। मानस कहाँ है, चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा मानस कहाँ पर है। चलिए बता देते हैं, मानस असम में है, ठीक है। काजीरंगा भी अगर आप देखेंगे तो असम में ही है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ को देखते हैं। इसमें कहा गया migration change the number distribution and composition of population in. देखिए जो माइग्रेशन होता है, माइग्रेशन का मतलब होता है मूवमेंट, ठीक है। जैसे मान लीजिए कुछ लोग यहाँ रह रहे हैं तो इस ज-, एक जगह से उठ के दूसरी जगह चले गए। जैसे मान लीजिए ये प्लेस है ए और ये प्लेस है बी, तो कुछ लोग ए जगह से उठ के बी जगह चले गए तो भी माइग्रेशन कहलाएगा, और ज-, अगर मान लीजिए बी से लोग ए आ गए तो भी माइग्रेशन कहलाएगा। अब माइग्रेशन से होता क्या है कि जो नंबर है, डिस्ट्रीब्यूशन है, कंपोजिशन है पॉपुलेशन का, वो चेंज हो जाता है, ठीक है। अब वो कैसे चेंज होता है, तो पहला कहा गया है एरिया ऑफ डिपार्चर, ठीक है, change the number distribution composition in area of departure गलत है, एरिया ऑफ अराइवल भी गलत है, दोनों में ही चेंज करेगा, मतलब यहाँ पर भी चेंजेस आ सकते हैं और यहाँ पर भी चेंजेस आ सकते हैं। जैसे मान लिया माइग्रेशन केवल ए से बी में हुआ, ठीक है, तो ए से लोग कम भी तो हो गए और बी में लोग बढ़ गए, तो इसका मतलब दोनों में ही माइग्रेशन का इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, यहाँ से दोनों जगह से नंबर कम या ज़्यादा हो सकते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, a large proportion of children in a population is a result of. तो देखिए अगर बहुत ज़्यादा प्रपोर्शन में बच्चे हैं, छोटे बच्चे अगर बहुत ज़्यादा प्रपोर्शन में हैं किसी पॉपुलेशन में, तो इसका मतलब क्या है कि उस जगह का जो बर्थ रेट है वो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। बर्थ रेट जब बहुत ज़्यादा होगा तो बच्चे बहुत ज़्यादा पैदा होंगे, जिस वजह से उनका जो प्रपोर्शन होगा पॉपुलेशन में वो बढ़ जाएगा।
नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 में कहा गया the magnitude of population growth refers to. अब देखिए पॉपुलेशन ग्रोथ का मतलब क्या है ये आपसे पूछा गया, तो पहला क्या कहा गया टोटल पॉपुलेशन ऑफ एरिया गलत है। पॉपुलेशन ग्रोथ का मतलब होता है कितना एडिशन हो रहा है। ग्रोथ आप जान सकते हैं, ग्रोथ का मतलब है कितनी वृद्धि हो रही है, कितना एडिशन हो रहा है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन सी हो जाएगा, number of persons added each year. तो हर साल कितने लोग ऐड हो रहे हैं, कितने मतलब ये कह सकते हैं कितने नए लोग ऐड हो रहे हैं, उसको क्या कहेंगे, पॉपुलेशन ग्रोथ कहेंगे। लास्ट क्वेश्चन है आज का, इसमें कहा गया अकॉर्डिंग टू सेंसस। अब सेंसस के हिसाब से आपको पता होगा सेंसस हर 10 साल में एक बार होती है। लास्ट सेंसस 2011 में हुई थी, इसके बाद 2021 में हुई थी, लेकिन कोविड और बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस हो गई जिसकी वजह से अभी तक सेंसस नहीं हो पाई है। अब जो सेंसस है इसमें लिटरेट पर्सन क्या होता है ये आपको बताना है। तो लिटरेट का मतलब होता है जो पढ़ सकता है, लिख सकता है, अपना नाम गलत है, कोई भी लैंग्वेज पढ़ लिख सकता है, भी गलत है। ये सही है इसका सी आंसर। इसमें कहा गया 7 ईयर ओल्ड होना चाहिए और can read and write any language with understand, मतलब जो वो लिखे और पढ़े उसको वो समझ भी सके और वो 7 साल का होगा तो उसको क्या कहेंगे, मतलब एक लिटरेट पर्सन उसको कहा जाएगा। तो इस तरीके से हमारे क्वेश्चंस थे जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे आपके ज्योग्राफी के क्लास 9 के, और कहीं ना कहीं हर एक एग्जाम में फिर से बता दे रहा हूँ आपके पूछे जरूर जाएंगे। तो इसको बहुत अच्छे से रिवाइज करिएगा। अभी के लिए फिलहाल हम लोग इतना ही रखते हैं और इसके अलावा बहुत सारे एमसीक्यूज ऐसे हैं जो पहले से ही प्लेलिस्ट में लगा दिए गए हैं। प्लेलिस्ट आप लोग जाके डिस्क्रिप्शन पे देख सकते हैं और अपने रिवीजन को और अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।